हेलो दोस्तों, आगे की कहानी शुरू करते हैं।
चंद्रनाथ पार्ट 7। सारी रात मणिशंकर सो नहीं सके। रात भर उनके कानों में किसी गाड़ी की गड़गड़ाहट की तेज आवाज़ आती रही। तड़के ही चारपाई छोड़कर बाहर आए। देखा कि गेट पर एक अपरिचित आदमी बुरी हालात में और अर्धसुप्तावस्था में बैठा हुआ है। पास जाते ही वह आदमी उठ खड़ा हुआ और बोला, मैं राही हूँ। मणिशंकर चले जा रहे थे। उसने पीछे से पुकारा, मणिशंकर का घर क्या यही है? उन्होंने लौटकर कहा, यही है। क्या आप बतला सकते हैं कि उनसे भेंट कब हो सकती है? मेरा ही नाम मणिशंकर है, बोलो क्या बात है? उस आदमी ने झटपट नमस्कार करके कहा, आप ही के पास आया हूँ। मणिशंकर ने सिर से पांव तक उसका निरीक्षण करके कहा, काशी से आ रहे हो क्या बाबू? जी हाँ। दयाल ने भेजा है? जी हाँ। रुपयों के लिए आए हो ना? हाँ, रुपयों के लिए आया हूँ। मणिशंकर ने हंसकर कहा, तो मेरे पास क्यों? मैं रुपया दूंगा, इसी से इसी उम्मीद में आए हो क्या? उस आदमी ने सिर हिलाकर कहा, नहीं, दयाल ठाकुर ने कहा है कि रुपये मिलने से आपसे सहायता मिल सकती है। मणिशंकर ने बौहें तान कर कहा, मिल सकती है तो अंदर आओ। दोनों ही सुनसान कम, सुनसान कमरे में जाकर दरवाजा बंद करके बैठ गए। मणिशंकर ने कहा, तो क्या सब सच कुछ सच है? सब सच है। यह सुनकर उसने कई चिट्ठियां बाहर निकाल ली। मणिशंकर ने उन्हें शुरू से आखिर तक पढ़कर कहा, तो इनमें बहू का क्या दोष है? उसका दोष नहीं है, परंतु माँ के दोष से लड़की भी दोषी हो जाती है। तब जिसका अपना दोष नहीं है उसे क्यों विपत्ति में डाल रहे हो? मेरे पास भी कोई उपाय नहीं, रुपए के लिए सब कुछ करना पड़ता है। मणिशंकर ने कुछ देर तक सोचकर कहा, देख बाबू, यह बुरी खबर फैलाने पर मेरे लिए भी लज्जा की बात है। चंद्रनाथ मेरा भतीजा है। राखाल दास ने सिर हिलाकर दृढ़ भाव से कहा, मैं भी निरुपाय हूँ। यह बात तो तुम्हारे चेहरे से मालूम भी होती है। खैर, अगर रुपया मुझे देना हुआ तो रकम कितनी होगी? अच्छा ही है, मुझे चंद्रनाथ बाबू के पास जाना नहीं पड़ेगा। रुपया पाते ही तुम गांव छोड़कर चले जाओगे और कोई बात नहीं खोलोगे, यह तय है? तय है ना? बोलो, कितना रुपया चाहिए? बस दो हजार।
मणिशंकर ने बाहर जाकर नायब लक्ष्मी नारायण को बुलाकर दो तीन बातें कह दी। इसके बाद अंदर आके बक्स खोलकर एक एक हज़ार के दो नोट राखाल हाथ के, राखाल दास के हाथ में रख दिए और कहा, यहाँ से दस कोस की दूरी पर सरकारी खजाना है, वहीं भुना लेना और कहीं भुनाते मत जाना, फिर कभी इधर मत आना। मुझको तुमसे चिढ़ है, इसीलिए अगर कभी आने की कोशिश की तो ज़िंदगी भर नहीं लौट पाओगे, यह कह देता हूँ। राखाल दास चला गया। थका मंदा दोपहर को शहर पहुँचा। तब कचहरी बंद थी, कोई काम नहीं था। दूसरे दिन यथा समय राखाल दास ने खजांची के पास पहुंचकर दोनों नोटों को देखकर कहा, रुपया चाहिए? खजांची बाबू के दोनों नोट घुमा फिराकर देखा और कहा, बैठो। और बाहर जाकर एक पुलिस के एक दरोगा को साथ लेकर आया। राखाल को दिखाकर कहा, यही नोट चोरी हुआ है। जमींदार मणिशंकर बाबू के एक आदमी ने कहा है कि कल तड़के ही भीख मांगने के बहाने घर में घुसकर इसने नोट की चोरी की है। नोट कर का, नोट का नंबर भी मिल गया है। राखाल दास ने कहा, जमींदार बाबू ने खुद ही दिया है। खजांची ने कहा, अच्छी बात है, हाकिम से कहो। यथा समय हाकिम के पास राखाल ने कहा, जिसका रुपया है उसी से पूछने पर सभी बातें ज़ाहिर हो जाएँगी। बहस के दिन डिप्टी की अदालत में जमींदार मणिशंकर ने हाजिर होकर कहा कि इन्होंने आदमी को अपने जीवन में कभी नहीं देखा। रुपया उन्हीं के बक्स में था, उन्होंने कभी किसी को नहीं दिया। राखाल ने अपने बचाव के लिए कितनी ही बातें कहनी चाहिए, बहुत कुछ हाकिम ने लिख लिया और बहुत बहुत कुछ मणिशंकर के वकील मुख्तार ने गोलमाल कर दिया। सबसे बड़ी बात यह हुई कि उसकी बातों पर किसी ने विश्वास नहीं किया और डिप्टी ने उसे दो साल के कठोर कारावास का दंड दे दिया। हरिदयाल के घर पुरानी दाइयाँ तक नहीं रहीं और की तो बात ही करना बेकार है। सरयू ने जब घर में प्रवेश किया तो सुनसान घर हाहाकार कर रहा था। वृद्ध सरकार ने रोकर कहा, माँ तो मैं जाऊँ? सरयू प्रणाम करके सिर झुकाए खड़ी रही। सरकार रोते रोते चल पड़े। दयाल ठाकुर के आने तक इंतज़ार नहीं कर पाए, इच्छा भी नहीं थी। शाम को दयाल घर आए। सरयू को दालान में बैठे देखकर बोले, कौन? सरयू प्रणाम करके उठ खड़ी हुई। सिर उठाकर बोली, मैं हूँ। सरयू। दयाल ने विस्मित होकर गौर से देखा कि सरयू के शरीर पर एक भी गहना नहीं है, कपड़े भी मामूली से हैं, नौकर नौकरानी कोई भी साथ नहीं आई और पास ही एक बक्स पड़ा है। सभी बातें समझकर उपहास करके बोले, जो सोचा था वही हुआ, निकाल दिया है ना?
सरयू चुप रही। दयाल ठाकुर ने तब अत्यंत कड़े स्वर में कहा, यहाँ तुम्हें जगह नहीं मिलेगी। एक बार आश्रय देकर बहुत सीख चुका हूँ, अब नहीं। सरयू ने सिर झुकाए ही पूछा, माँ कहाँ है? माँ, वो तो भाग गई, मुझे डुबवा कर अलग हो गई। जैसी दरिद्र थी वैसा ही किया। क्रोध के मारे उनका सारा शरीर कांप रहा था। हठात व्यंग्य करके कह उठे, कहा नहीं जाता, पर जहां होगी सुखी से होगी। सरयू वहीं बैठ गई। वह तो अंत में माँ के पास ही आई थी। दयाल कहने लगा, मैं तुम्हें जगह देकर अपनी जाति नहीं गंवाना चाहता। जो तुम्हें आदर से ले गया था, अंत में वह तुम्हारा सिर ढकने के लिए झोपड़ा नहीं बांध सका, इसी से मेरे पास रख गया। जाओ यहाँ से। अब सरयू रो पड़ी, बोली, दादा महाशय, माँ नहीं है, मैं जाऊं कहाँ? हरिदयाल के मन में अब कोई माया ममता नहीं थी। उसने स्वच्छंद से कहा, काशी जैसी जगह में तुम्हारे लिए स्थान की कमी नहीं, सुविधा अनुसार एक जगह खोज लो। वह अत्यंत तेज ज्वाला में जल रहा था, इसी से ऐसी बात भी कह सका। सरयू के पति ने उसे अपने घर में जगह न दी तो हरिदयाल क्यों देगा? सरयू यह समझ गई कि इसमें उसे दोष देने लायक कुछ भी नहीं था, परंतु उसके लिए भी कहीं खड़े होने की और कोई जगह नहीं थी। पति के घर अतिथि की तरह दो दिनों के आदर यत्न के लिए गई थी, अब विदाई हो गई। वही यत्न परायण गृहस्थ अब लौटकर नहीं देखेगा कि वह अतिथि कहाँ गया। बड़ी यातना से उसके नीरव अश्रु बह गए। यह उसकी सोलह साल की उम्र थी। उसकी सभी इच्छाएं पूरी हो गई थी। माता नहीं थी, पिता नहीं थे, पति ने पति परित्याग कर दिया। खड़े होने की जगह नहीं है, है केवल कलंक, लज्जा और विपुल रूप यौवन। यह लेकर सरयू का चलना मुश्किल था। वह सोचती कि उसकी कितनी उम्र है और कितने दिनों और जीना होगा। जितने दिन भी हूँ, पर आज उसका नया जन्म हुआ है। यद्यपि उसने पहले भी दुख तकलीफ भोगी थी, परंतु इस तरह का तीव्र अपमान और लांछना क्या उसने कभी भोगी थी? दयाल ठाकुर की आवाज उत्तरोत्तर तेज होती गई। अब के चिल्ला पड़े, अभी तक बैठी हो? सरयू ने घबराकर पूछा, कहाँ जाऊं? मैं क्या जानूं? सरयू ने रुधे कंठ से कहा, दादा महाशय, आज रात को। दूर दूर, एक मिनट भी नहीं, जाओ यहाँ से।
अब की सरयू उठ खड़ी हुई। उससे आश्चर्य हुआ और वह सोचने लगी, जिसके पास सैकड़ों अपराधों के लिए भी क्षमा याचना करने का अधिकार था, जब उससे ही याचना नहीं की तो दूसरों से क्यों करूँ? मन ही मन बोली, और कुछ नहीं है तो काशी की गंगा तो अभी सूखी नहीं है, उसे समाज का भी डर नहीं और उसकी जाति भी नहीं जाती। ऐसे दुख के समय में एक दुखिया लड़की को स्वच्छंदता से अपनी गोद में वह ले लेगी। मुझे और कहीं आश्रय ना मिले, परंतु वहाँ तो मिल ही जाएगा। सरयू चलने को उद्धत हुई, परंतु चल नहीं पाई, फिर बैठ गई। दयाल ठाकुर ने सोचा कि ऐसी विपत्ति में वह कभी नहीं फंसा था। उसका गला सूखा जा रहा था। उसने चिल्लाकर कहा, बिना अपमान किए शायद नहीं जाओगी ना? अभी दूर हो जाओ जाओ यहाँ से। इस समय अचानक बाहर से पुकार आई, बाबा जी। हरिदयाल घबरा उठा। यह शायद काका आ रहे थे। कहते कहते ही कैलाश चंद्र एक हाथ में शतरंज की पोटली और दूसरे में हुक्का लिए अंदर आ गए।